शांति के लिए योग, नाड़ी शुद्धि। नाड़ी शुद्धि का शाब्दिक अर्थ नाड़ियों की सफाई है। नाड़ियों से हमारा मतलब बहत्तर हजार नाड़ियों से नहीं है, क्योंकि ये बहत्तर हजार नाड़ियां सिर्फ दो मूल नाड़ियों पिंगला और इडा की शाखाएं हैं। छत्तीस हजार नाड़ियां पिंगला से निकलती हैं और छत्तीस हजार ईडा से। यह एक इंसान की ऊर्जा प्रणाली होती है। नाड़ी शुद्धि में हम मूल रूप से पिंगला और ईडा की शुद्धि की बात करते हैं ताकि ऊर्जा प्रणाली संतुलित रहे। आपकी सांस और मानसिक संरचना के बीच एक संबंध होता है। अगर आप अपने कार्यों, अपनी भावनाओं और अपने जीवन के नतीजों तथा दूसरे लोगों के जीवन पर अपना जो असर होता है उसमें संतुलन लाना चाहते हैं तो अपने विचारों में संतुलन लाना बहुत जरूरी है। इस बहुत ही जरूरी संतुलन को लाने में नाड़ी शुद्धि की एक अहम भूमिका है।
इस अभ्यास को सात साल से ज्यादा उम्र का कोई भी व्यक्ति कर सकता है। नाड़ी शुद्धि कैसे करनी है, हम इसका प्रदर्शन देखेंगे, कृपया ध्यान दें। अपनी रीढ़ को सीधा रखते हुए पालथी लगाकर बैठ जाएं। आंखें बंद, अपना बायां हाथ अपनी गोद के बीच में आराम से रखें। हथेली ऊपर की तरफ होनी चाहिए। नाड़ी शुद्धि करने के लिए सिर्फ अपने दाएं हाथ का इस्तेमाल करें। दाएं हाथ में भी सिर्फ अंगूठे और आखिरी दोनों उंगलियों का इस्तेमाल करें। पहली दोनों उंगलियों को मोड़ लें। आखिरी दोनों उंगलियां सीधी रहेंगी और एक दूसरे के बगल में जुड़ी रहेंगी। अब अपनी दाईं नासिका को अंगूठे से बंद करें और बाईं नासिका से सांस अंदर लें। सांस पूरी तरह से अंदर लेने के बाद उसी नासिका से सांस बाहर छोड़ दें। ऐसे ही अपनी अनामिका या तीसरी उंगली का प्रयोग करके अपनी बाईं नासिका को बंद करें और दाईं नासिका से सांस अंदर लें और फिर उसी नासिका से सांस बाहर छोड़ दें। फिर से दाएं को बंद करें और बाएं को खोलें। बाईं नासिका से सांस अंदर लें और उसी से सांस बाहर छोड़ें। इस तरह जारी रखें। आपका ध्यान अपनी सांसों पर होना चाहिए। तो जब आप यह प्राणायाम करते हैं तब सबसे महत्वपूर्ण यह है कि आप पूरी तरह से सांस अंदर लें और पूरी तरह से सांस बाहर छोड़ें। इसे जितना हो सके उतना धीरे-धीरे और आराम से करें। सांस बाहर छोड़ते हुए या अंदर लेते हुए कोई आवाज़ न निकालें। तो यह प्राणायाम होने के लिए आपको सिर्फ एक मुख्य बात याद रखनी है, जिससे कि यह प्राणायाम अपने आप होता रहेगा। आपको हमेशा सांस बाहर छोड़ने के बाद नासिका बदलनी है। इसका मतलब है कि जिस भी नासिका से आप सांस अंदर लेते हैं उसी नासिका से आप सांस बाहर छोड़ते हैं। तीन से चार मिनट के बाद आप बाईं नासिका से सांस छोड़ने के बाद रुक सकते हैं और अभ्यास खत्म कर सकते हैं।
नाड़ी शुद्धि करते समय ध्यान में रखने के लिए कुछ सुधार। अपना बायां हाथ अपनी जांघ पर न रखें। आपका बायां हाथ आपकी गोद के बीच में आराम से रखा जाना चाहिए। यह याद रखें कि आपको दाएँ हाथ के सिर्फ अंगूठे और अनामिका यानी कि तीसरी अंगुली का इस्तेमाल करना है। आखिरी की दोनों उंगलियों को सीधा और एक दूसरे के बगल में जुड़ा हुआ रखना है। अगर आप उन्हें सीधा नहीं रख पा रहे हैं तो उन्हें जितना हो सके उतना सीधा रखें। पहली दोनों उंगलियों को मोड़ लें। हो सकता है कि आपका सिर नीचे या फिर बगल की दिशा में मुड़ जाए। आपका चेहरा अनजाने में इधर या उधर झुक सकता है। आपका सिर सीधा होना चाहिए। अगर आप ऐसी स्थिति में बने रहते हैं तो आपका सिस्टम बहुत ही जल्दी संतुलन में आ जाएगा। यह पक्का करें कि आप अपनी नासिका के निचले हिस्से को बहुत कसकर नहीं दबा रहे हैं। नाक के दाएँ हिस्से में जो हड्डी है उसे महसूस करें। इसके बस एक मिलीमीटर नीचे अगर आप अपना अंगूठा रखते हैं तो बहुत थोड़े दबाव से आप नासिका को बंद कर सकते हैं ताकि कोई हवा बाहर न जा सके। यह पक्का करें कि आपकी साँसें हल्की या सामान्य नहीं हैं और आप सांस रोक नहीं रहे हैं। सांस पूरी तरह से अंदर आनी चाहिए और पूरी तरह से बाहर जानी चाहिए। अब हम नाड़ी शुद्धि साथ में करेंगे। कृपया पालथी लगाकर बैठ जाएँ। आपकी रीढ़ आरामदायक तरीके से सीधी होनी चाहिए। अगर आपको नीचे बैठने में परेशानी हो रही हो तो आप कुर्सी पर अपनी टांगों को टखनों पर एक के ऊपर एक रखकर बैठ सकते हैं। अपना बायां हाथ अपनी गोद के बीच में आराम से रखें। हथेली ऊपर की तरफ होनी चाहिए। सिर्फ अपने दाएँ हाथ का इस्तेमाल करें। केवल अपने अंगूठे और आखिरी दोनों उंगलियों का इस्तेमाल करें। पहली दोनों उंगलियों को मोड़ लें। आखिरी की दोनों उंगलियाँ सीधी रहें और एक दूसरे के बगल में जुड़ी हुई। आँखें बंद करें। अपनी दाईं नासिका को अपने अंगूठे से बंद करें और अपनी बाईं नासिका से सांस अंदर लें। सांस पूरी तरह से अंदर लेने के बाद उसी नासिका से सांस बाहर छोड़ दें। अब तीसरी उंगली का इस्तेमाल करते हुए अपनी बाईं नासिका को बंद करें और दाईं नासिका से सांस अंदर लें। फिर उसी नासिका से सांस बाहर छोड़ दें। फिर से अपनी दाईं नासिका को बंद करें और बाएँ को खोलें। सांस अंदर लें और बाहर छोड़ें। जब तक कि हम आपसे रुकने के लिए नहीं कहते, कृपया ऐसा करते रहें। सांस पूरी तरह से अंदर और पूरी तरह से बाहर जानी चाहिए। इसे बहुत धीरे-धीरे और आराम से करें।
यह पक्का करें कि आपकी रीढ़ आरामदायक और सीधी है। यह पक्का करें कि आपका सिर सीधा है। अपनी सांसों पर ध्यान देना जारी रखें। आप बाईं नासिका से सांस छोड़ने के बाद रुक सकते हैं और अभ्यास खत्म कर सकते हैं। कृपया धीरे से अपनी आँखें खोल लें।
शांति जीवन का परम लक्ष्य नहीं है। यह सबसे बुनियादी जरूरत है। अगर आपने इसे जीवन का परम लक्ष्य माना तो आपको मरने के बाद ही शांति मिलेगी।